Hello dosto, आप सभी का मेरे YouTube channel पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको हाथ पैरों को गोरा, सुंदर और चमकदार बनाने का एक आसान तरीका बताने जा रहा हूं। दोस्तों अगर आपके हाथ पैरों का कलर काफ़ी काला है तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आज मैं आपके लिए एक ऐसा घरेलू नुस्खा लेकर आया हूं। यह नुस्खा आपके हाथ पैरों से मैल और गंदगी को बाहर निकाल देगा और आपके हाथ पैरों को एकदम गोरा, साफ सुथरा और सुंदर बनाएगा। दोस्तों जानने के लिए आप हमारे इस वीडियो को लास्ट तक देखें। साथ ही अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले जरूरत पड़ेगी एक खाली बाउल की। आपको यहाँ पर एक खाली बाउल लेना है। फिर आपको इसमें दूसरी चीज़ जो लेनी है वो दोस्तों आधे कटाए हुए टमाटर का रस। तो दोस्तों आपको आधा कटा हुआ टमाटर लेना है और इसे जो कद्दूकस करके इसके रस को निकाल के आपको तैयार कर लेना है। जो कि आप मेरे पास देख सकते हैं दोस्तों, मैंने इसके कद्दूकस किए हुए रस को निकाल के पहले से तैयार रखा हुआ है। तो मैं इसे खाली कटोरी में ले लूंगा। तो दोस्तों टमाटर का रस लेने के बाद में दूसरी चीज जो आपको लेनी है वो दोस्तों सिंपल वाला कोलगेट। आपको दोस्तों सिंपल वाला कोलगेट लेना है और इसका जो है एक चम्मच के बराबर आपको कोलगेट का पेस्ट इस टमाटर के रस में ऐड करना है। अब आपको इसे थोड़ा सा अच्छे से मिक्स कर देना है। अभी आपको इसमें आखिरी चीज और ऐड करनी है दोस्तों, वो है दोस्तों बेकिंग सोडा। आपको दोस्तों बेकिंग सोडा लेना है और इसमें कम से कम आपको इतनी सी मात्रा में आधा चम्मच के बराबर बेकिंग सोडा ऐड कर देना है। दोस्तों बेकिंग सोडा हमारे हाथ पैरों से मैल और गंदगी को काफी तेजी से फुला देता है, जिससे हमारे हाथ पैरों से मैल और गंदगी आसानी से बाहर निकल जाते हैं। तो आपको इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसका एक पेस्ट बना के तैयार करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आपका एक पेस्ट बनके तैयार हो चुका है। दोस्तों इस पेस्ट को हाथ पैरों पर लगाने का जो तरीका दोस्तों वो ये है, आप जो है इस तरीके से इसे लें और अपने हाथ पैरों के ऊपर इस तरीके से इसे अप्लाई करें। अपने पूरे हाथ पैरों के ऊपर आपको इसे लगा लेना है। फिर दोस्तों आपको कम से कम 10 मिनट के लिए ऐसे ही लगा हुआ छोड़ देना है। 10 मिनट के बाद दोस्तों आपको उंगलियों से हल्के हाथों से इसे गोल गोल इस तरीके से स्क्रब करते हुए साफ करना है।
कम से कम 1-2 मिनट तक आपको हल्के हाथों से इस तरीके से अपने हाथ पैरों पर स्क्रब करना है। फिर दोस्तों आपको इसे सादा पानी से धोकर साफ कर देना है। दोस्तों इस उपाय को करने से आपके हाथ पैर काफ़ी गोरे, साफ सुथरे और सुंदर बनेंगे। आपके हाथ पैरों से मैल और गंदगी बाहर निकल जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों से शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और मेरे यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, जिससे कि नई नई वीडियो, नई नई जानकारी आप तक पहुंचती रहे। मैं आपके लिए फिर लाऊंगा कुछ ऐसा वीडियो। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।